अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मेरे से कई लोग ये सवाल पूछते हैं कि शानवर भाई Saudi council of engineer में मेंबरशिप लेने के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट है। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। देखिए, इसको मैं दो पार्ट में बांट रहा हूँ क्योंकि इंजीनियर का जो है रिक्वायरमेंट कुछ अलग है और नॉन इंजीनियरिंग जो प्रोफेशंस हैं, लाइक इंजीनियर से नीचे Technician हो गया, ऑपरेटर हो गया, ड्राफ्टमैन हो गया, सर्वेयर हो गया, उनका रिक्वायरमेंट अलग है। तो सबसे पहले मैं डिस्कस करता हूँ टेक्नीशियंस के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट है उसकी। Technician के लिए सबसे पहले तो अगर आप saudi अरब में नए आए हो तो आपका वीज़ा लगेगा, अगर आप पुराने हो इकामा है तो इकामा लगेगा। ये एक डॉक्यूमेंट्स। इसके बाद आपने जो पढ़ाई किया है, अगर आपके पास डिप्लोमा है, आईटीआई है, वो दोनों में से कोई आपको एक चीज़ सबमिट करना है। मल्टीपल सर्टिफिकेट्स कभी भी अपलोड नहीं करना है, ये चीज़ याद रखिएगा। मिनिमम आपका छः महीने का अगर कोई ट्रेनिंग सर्टिफिकेट है तो टेक्नीशियंस के लिए वो एक्सेप्टेबल है। कुछ प्रोफेशंस जैसे कंप्यूटर प्रोग्रामर हो गया, उनके लिए पहले एक्सेप्ट कर रहे थे स्टार्टिंग में एक साल का भी, अभी वो लोग नहीं कर रहे हैं। तो रूल्स चेंज होते रहता है, मैं उस पर वीडियो बनाते रहता हूँ। तो मेरे चैनल के साथ में अगर आप लोग जुड़े हो तो आप लोग रियल टाइम में अपडेटेड रहोगे। तो मैक्सिमम टेक्नीशियंस के लिए आईटीआई डिप्लोमा चल जाता है Saudi council में। अटेस्टेशन भी आपको नहीं कराना होता है, Technician के लिए बिना अटेस्टेशन का भी चल जाता है। वहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलता है, एक मार्कशीट का, एक डिप्लोमा का फ्रंट पेज का और एक बैक साइड का। तो वहाँ पे जो फ्रंट है वहाँ पे मेन डिप्लोमा या आईटीआई जो है वो डाल सकते हो। मार्कशीट में आप मार्कशीट को अपलोड करना। मार्कशीट अगर मान लो आपका तीन है, छः है या फिर एक है, दो है, तो आप सबको एक ही पेज में स्कैन करके अपलोड करना। बैक साइड में आप क्या अपलोड करोगे अगर अटेस्टेशन किया हुआ नहीं है, तो उस समय आप अपना कॉलेज, यूनिवर्सिटी, इंस्टीट्यूट से बोल सकते हो कि आप एक स्टम्प वगैरह कुछ भी लगा दो, उसको आप अपलोड कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। अगर इंस्टीट्यूट या कॉलेज का स्टम्प वगैरह कुछ भी नहीं है, एकदम ही ब्लैंक है, तो फिर आप ब्लैंक को क्या अपलोड करोगे, वहाँ पे मार्कशीट आप डाल सकते हो। ऐसा मैंने किया है कई लोगों का मेरे फ्रेंड सर्कल में, उनका एक्सेप्ट हो गया है। इसके बाद Saudi council of engineer का ऑथराइजेशन लेटर, ये आपको Saudi council of engineer का वेबसाइट से डाउनलोड करना पड़ता है। डाउनलोड करके वहाँ पे आपको फॉर्म को फिलअप करना पड़ता है, आपका नाम, mail ID, mobile number, signature, date, ये सब फिलअप करना होता है। इसके बाद चौथे नंबर पे आता है एम्प्लॉयमेंट लेटर, जिसको आप इंट्रोडक्शन लेटर भी बोल सकते हो, ऑफर लेटर भी बोल सकते हो। ये आपको मिलेगा आपका कंपनी से, रियाद चैम्बर करा के आपको लेना है, चैम्बर ऑफ कॉमर्स का उसमें स्टम्प रहेगा। अभी तो इलेक्ट्रॉनिक तरीके से हो रहा है, जिसमें आपका सारा डिटेल रहेगा, सैलरी वगैरह, आपको क्या पोजीशन पे वो लोग हायर किए हैं और आपका इकामा नंबर वगैरह कितना है। अगर आप नए आए हो तो आपका बॉर्डर नंबर सब कुछ वहाँ पर रहेगा। इसके अलावा आपको ज़रूरत पड़ेगी आपका पासपोर्ट का। पासपोर्ट आप अपना पूरा जो है स्कैन करके अपलोड करना। बस यही डॉक्यूमेंट्स लगेगा टेक्नीशियंस के लिए। बाकी फ़ोटोग्राफ्स वगैरह आप उसी समय खींच करके डाल सकते हो। ये जो जो रिक्वायरमेंट मैंने नॉन इंजीनियरिंग प्रोफेशन के लिए बताया, इंजीनियर प्रोफेशन के लिए भी लगभग सेम है। जो अलग है मैं वो बता दे रहा हूँ। अलग में हो जाता है कि कोई भी इंजीनियर का मेंबरशिप लेना चाहता है उसके पास इंजीनियरिंग डिग्री हो। डिग्री में आपका बीटेक एमटेक चल जाएगा, या फिर बीई किए हो आप वो भी चल जाएगा, बीएससी किए हैं इंजीनियरिंग का वो भी चल जाएगा। इंजीनियरिंग डिग्री चाहिए। इसके अलावा जो दूसरा रिक्वायरमेंट है वो पास आउट होकर के पाँच साल होना चाहिए या फिर पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसको एग्जांपल देके समझाता हूँ। मान लीजिए किसी ने 2018 में बीटेक पास किया है, वो सऊदी अरब आ गया, अभी तो उसका पाँच साल हुआ नहीं है, तो वो इंजीनियरिंग मेंबरशिप के लिए अप्लाई नहीं कर सकता, उसको नहीं मिलेगा इंजीनियर का मेंबरशिप। जब तक पास आउट का जो गैप है वो पाँच साल नहीं हो जाता, उसको मेंबरशिप नहीं मिलता है इंजीनियर में। इसके बाद तीसरा रिक्वायरमेंट, जितने भी इंजीनियर्स हैं उनका डिग्री पे ministry of culture, Saudi embassy, इनका अटेस्टेशन किया हुआ रहना चाहिए। अगर उनका अटेस्टेशन किया हुआ नहीं है तो भी उनको मेंबरशिप नहीं मिलता है। अटेस्टेशन लाजमी है। ये सारा एफ ए क्यूज़ आप Saudi council of engineer का वेबसाइट में जाके भी देख सकते हो। यहाँ पे एडिशनली एक इन्फॉर्मेशन और शेयर कर देता हूँ। जितने भी पाकिस्तानी नागरिक हैं उनके लिए एक और भी डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, वो है पाकिस्तान का नेशनल आइडेंटिटी। पाकिस्तान का जो आईडी प्रूफ है वो भी आपको अपलोड करना पड़ता है Saudi council of engineer का वेबसाइट में। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।